जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों 25 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण बहुत ही प्रभावशाली सूर्य ग्रहण माना जा रहा है। ये कार्तिक मास की अमावस्या तिथि के दिन लगने जा रहा है और इसका प्रभाव संपूर्ण भारत में दिखाई देगा और भारत के अलावा अन्य देशों में भी इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण खंडग्रास सूर्य ग्रहण है और संपूर्ण भारत में आंशिक रूप से ये देखा जा सकेगा। सभी राशियों पर देखिए, जब भी ग्रहण की स्थिति बनती है तो उसका प्रभाव बारह राशियों पर पड़ता है और यहाँ पर छह भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। उनको आर्थिक क्षेत्र में लाभ होगा, साथ ही साथ संतान सुख के बहुत अच्छे योग बनेंगे, अचानक से धन लाभ के बहुत अच्छे योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, आज हम उन्हीं छह राशियों की जानकारी दे रहे हैं जिनको अत्यधिक लाभ मिलने के योग बन रहे हैं और ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को क्या सावधानी रखनी चाहिए, साथ ही सूर्य ग्रहण के दौरान क्या उपाय करने चाहिए, क्या दान करना चाहिए जिससे कि ये सूर्य ग्रहण आपके लिए और अधिक लाभकारी साबित हो। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, 25 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण बहुत ही प्रभावशाली सूर्य ग्रहण है और इस सूर्य ग्रहण को देखिए भारत में देखा जा सकेगा। ये खंडग्रास सूर्य ग्रहण है और आंशिक रूप से संपूर्ण भारत में ये दिखाई देगा। भारत के समय अनुसार देखिए सूर्य ग्रहण का जो समय रहेगा 25 अक्टूबर को दोपहर को दो बजकर उनतीस मिनट से ग्रहण प्रारंभ होगा और शाम को छह बजकर बत्तीस मिनट पर इसका समापन होगा। कुल अवधि चार घंटे तीन मिनट की रहेगी। दोस्तों, जो गर्भवती महिलाएं हैं विशेष रूप से ग्रहण के दौरान सावधानी अवश्य रखें। सूर्य ग्रहण में देखिए सभी को सावधानी अवश्य रखनी चाहिए, लेकिन जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें विशेष सावधानी रखनी चाहिए क्योंकि जो ग्रहण का जो प्रभाव है वो होने वाले बच्चे पर अधिक पड़ता है। तो ग्रहण से पहले ही अपना खाना पीना जो भी कार्य आप करना चाहती हैं वो ग्रहण से पहले ही कर लें। ग्रहण के दौरान खाना पीना सोना ये सभी कार्य वर्जित माने जाते हैं और खासकर पति पत्नी दोनों को ही मतलब परहेज करने चाहिए खाना पकाने से, नुकीली चीज़ों से। तो ऐसे समय पर आप मन ही मन में मतलब कोई भी जाप कर सकते हैं, सूर्य के मंत्रों का जाप कर सकते हैं, महामृत्युंजय का जाप कर सकते हैं, संतान गोपाल मंत्र का जाप कर सकते हैं। ऐसा करना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। इसके साथ ही गर्भवती महिला को ग्रहण से पहले ही अपने पेट पर गेरू या फिर तुलसी का लेप अवश्य लगा लेना चाहिए।
और ग्रहण से पहले ही अगर कोई खाना बचा हुआ है, दूध, पानी, उसमें तुलसी दल अवश्य डालें। और विशेष रूप से पानी में तो तुलसी अवश्य डालनी चाहिए, क्योंकि देखिए चार घंटे की अवधि काफ़ी लंबी होती है, तो आप जल अवश्य पिएंगे तो उस जल में तुलसी अवश्य डालकर रखनी चाहिए। इसके साथ ही देखिए सूर्य ग्रहण से संबंधित वस्तुओं का दान करना बहुत ही श्रेष्ठ रहता है। आप लाल मसूर की दाल, गेहूं, गुड़, लाल फल इत्यादि का दान कर सकते हैं। ऐसा करना आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा। और छह भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनके लिए ये सूर्य ग्रहण बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है, उनको अत्यधिक लाभ मिलने के योग बन रहे हैं, तो आप उपाय भी अवश्य करें। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों को अत्यधिक लाभ मिलने के योग बन रहे हैं, इनका आर्थिक क्षेत्र मजबूत होगा। साथ ही साथ इनको देखिए नौकरी में तरक्की के बहुत अच्छे योग बनेंगे और संतान सुख के भी बहुत ही प्रबल योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी जो भाग्यशाली राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए भी अचानक से धन लाभ के बहुत अच्छे योग बनेंगे और आपको बिजनेस में भी लाभ मिलने के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। और कर्क राशि वालों को सबसे श्रेष्ठ और उत्तम संतान सुख के साथ साथ पुत्र प्राप्ति के योग बने हुए हैं। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए भी अत्यधिक लाभ मिलने के योग बने हुए हैं। धन लाभ होगा और साथ ही आपका आर्थिक क्षेत्र मजबूत होगा, आपके कार्य की सराहना होगी और कुंभ राशि के जातकों के लिए भी संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे ही दोस्तों अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कन्या राशि, मकर राशि और मीन राशि। ये छह भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनका आर्थिक क्षेत्र मजबूत होगा, इनकी नौकरी में तरक्की के बहुत अच्छे योग बनेंगे, कार्य की सराहना होगी और साथ ही संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों ये सूर्य ग्रहण इन छह भाग्यशाली राशियों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा। साथ ही जो हमने आपको उपाय बताए हैं वो अवश्य करें तो निश्चित ही आपको श्रेष्ठ लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।